किस वीडियो सेशन में हम जो टॉपिक कवर करने जा रहे हैं उसका नाम है साइबर क्राइम तो सबसे बहले यह समझते हैं साइबर क्राइम होता क्या है Cyber crime एक एस अपराद है जिसमें computer और network शामिल होते है Crime मतलब होता है अपराद और यदि कोई अपराद digital माध्यम से किया जाए Digital माध्यम यानि जिसमें उप्योग में लिया जाए किसी computer को या किसी network को Computer या Computer network में किये जाने वाले या इनके माध्यम से किये जाने वाले अपराद को Cyber crime बूला जाता है Cyber crime से कोई crime करना Computer crime कहलाता है किसी की पसल जानकारी को प्राप्त करना और उसका गलत इस्तिमाल करना किसी की पसल जानकारी को कर्मिट से निकाल लेना या चोड़ी करना भी साइबर क्राइम के अंतरगत आता है किसी की निजी जानकारी को बगर उस व्यक्ती को सूचना दिये लेना एक प्रकार का अपराद है और उस जार्मकारी का दुरुप्योग करना भी साइबर क्राइम के अंतरगत माना जाता है अब हम बात करेंगे कि कितने प्रकार के एसे एसे अटैक हैं जो साइबर क्राइम के तहत आते हैं जिन में से सबसे पहला है स्पाइब वेयर यह किसी कंप्यूटर में बिना इजाज़त के प्रवेश करता है और उस कंप्यूटर की सारी निजी जानकारी मानवेर बेजने वाले गगति या समू को दे देता है स्पाइ मतलब वुकता है जासूसी यानि कि यह आपके सिस्टम में बगर आपको सूचना दिये प्रवेश करेगा और आपकी हर एक गदिविती पर नजर बनाये रखेगा जो भी जानकारी निजी होगी या confidential होगी वो उसको निकाल कर जो जिस व्यक्ति ने इस सॉप्वेर को आपके सिस्टम में भीजा है उस तक महुँचाने का काम करेगा एसी गड़ना को मालवेर बोला जाता है जो हमारा अगला टॉपिक है मालवेर एक प्रकार का सॉप्वेर प्रोग्राम ही जो आपके कंप्यूटर के लिए खतरनाक सावित हो सकता है इस सॉप्वेर को हैकर्स कंप्यूटर से personal data चोरी करने के लिए डिसाइन करते हैं hackers की भाषा में malware term का use virus, spyware और warm आधी के लिए किया जाता है यानि एक एसा customizing, customized program जिसको hacker द्वारा बनाय जाता है hacker यानि कि वह व्यक्ति जो आपकी system की में से आपकी निजी जनकारी को चुराने का काम करते हैं उन्हें hacker बुला जाता है उनके द्वारा बनाय गया एक एसा code block एक एसा software program जो आपके system में प्रवेश करेगा और निजी जनकारी को चुराने का काम करेगा निजी जनकारी से मतलब है आपके bank details आपके photographs, आपके contact details आप किन लोगों से contact करते हैं, किन किन किसे आता आप जुड़े हुए हैं ये सारी जनकारी एक परसल information के तहट आती है दूसरा होता है, phishing तेजी से एक आम घटना कई लोगों के साथ हो रही जिसे phishing कहा जाता है अधिकांश, cybercrime, phishing क्या मात्य हमसे होते हैं phishing क्या होती है, पहले theory देखते हैं, फिर मैं आपको explain करूँगा इसमें email message को वेद वितियस अंस्थानों जैसे की bank द्वारा भेजा गया है एसा प्रतीत होता है और इसमें संदेव शील्ड डेटा, जैसे credit card की जानकारी हो सकती है प्राथ करने के लिए verify के link बेजे जाते हैं जो किसी fraud वेबसाइट पर ले जाता है और एसा लिंक पर click कर आग्रह कर आपको financial जानकारी देगा तो आप मुसीबत में आ सकते हैं कहने का ये मतलब है, fishing मतलब होता है जाल साजी जो hacker द्वारा किसी भी व्यक्ती को फसाने के लिए एक जाल बिछाए जाता है जाल अब यह है कि आपको एक ऐसा mail आ सकता है जो दिखने में एक तरह से genuine लगेगा जैसे example में यहाँ पर दिया हुआ है bank के तुप आने वाला एक mail हाला कि उसमें logo, color combination, नाम almost हमें look and feel उसका bank के जैसा लगेगा किसी भी banker जिस bank आपका खाता हूँ भी सकता है नहीं भी हो सकता है तो look and feel इसका बिल्कुल bank जैसा लगे है color combination बिल्कुल आपको bank की जैसा feel होगा और वहाँ पर आपको link दिया रहेगा कि फलाना link पे click कर रही है जरूर कोई service है जो अभी तक सही चल रही थी अब वो किसी कारण से pending हो गई है ठीक है मैं इस पर click कर देता हूँ और वो activate हो जाएगी आप जब उस पर click करेंगे तो सीधे सीधे आप उसकी website पर redirect हो जाएगी अब हम लोग website पर गौर करते है address बार पर नजर ही नहीं डालते है website जो है उसका look and feel भी वेसा ही रहेगा वहाँ से आप से कुछ जानकारी मांगी जाएगी आप जानकारी देंगे कई बार आप से login भी करवा लिये जाएगा कि night banking जैसा format है user ID password डलके login करिए और activate हो जाएगा हम अपना असली का user ID password उसमें डाल देखते हैं और activate पर क्लिक करते हैं वापस लोट के हम अपने email पर आता है वो window बंद हो जाती है अब हमें लगता है कि हाँ जो service pending थी अब वो activate हो गई यह वहाँ से message भी आता है हाँ ठीक है अब आपकी service निरतर रूप से जिसे चल रही थी वैसे ही चलती है कि activate हो गई है लेकिन यह bank से कोई mail ही नहीं था और तो और एसी कोई service ही नहीं थी जो pending होई लेकिन इस पूरे scenario में जाने अन जाने में हम अपनी net banking का user ID पासवर्ट दे चोगे तो यह नेजी जानकारी हमसे जाल साजी के रूप में मंगवाली जाती है जिसको phishing attack बोला जाता है चोथा type है spam mail, spam मतलब होता है फरजी किसी व्यक्ति को एक विशे पर बार बार message को भेजना spamming कहलाता है spamming mail का मुख्यों उदेश user के computer का data चोड़ी करना होता है जैसे email, facebook, whatsapp और सबसे जाज़ा spamming पर होती है अर्थात आवांचे संदेश और विज्यापन लोगों को भेजना spam कहलाता है कई बार rumors फैलाये जाते हैं, links भीजे जाते हैं, लोगों को ट्रैक करने के लिए कि ये फ़लाना link आप लोगों शेयर करें और इस पर click करें तो आपको कुछ scheme के तरह का आपको rewards मिलें ऐसे घर बेठे कभी भी कमाई नहीं होती यह हम सब बकु भी चांगते हैं लेकिन वहाँ पर शब्दों का ऐसा ताना बाना होता है जिससे आकरशित होकर हम उस link पर click कर देते हैं और इस तरह की कोई भी scheme वो नहीं होती है जैसे हमें बताई गई तो किसी व्यक्ति को rumors या unauthorized mails जब receive होते हैं तो वह mails spam के लाते हैं आप Gmail में अगर आपको इस तरह का कोई mail आ रहा है तो आप उसको mark है spam भी कर सकते हैं फिर वो आपको inbox में नहीं मिलेगा अगर कोई व्यक्ति वह mail दोबारा भी आपको भीशता है तो वो सीधा spam folder में चला जाएगा जिससे आप distract नहीं है करते हैं logic pom के बारे में logic pom जिससे slack code के रूप में जाना जाता है code का एक एसा दुर्भावनपूंद तुकड़ा है जो एक विशिष्ट गटना द्वारा ट्रिगर होने पर दुर्भावनपूंद कारे को निश्पादित करने के लिए जान बूच कर software में डाला जाता है यह एक virus नहीं है हाला कि यह आम तोर पर एक समान तरीके से विवार्त करता है यह चुक्के से उस program में डाला जाता है जहां यह निर्दिश शर्तों के पूरा होने तक निश्क कारियर रहता है वायरस जेसे दुर्भावनपूर्ण software में अक्सर logic bomb होते हैं जो एक vicious payload या पुर्व निर्दारित समय पर चालूग होते हैं logic bomb का payload software के उपयोग करता के लिए अग्यात है और वह कार जिसमें वे अवांचित रूप से निश्पादित करता है इसको मैं समझाता हूँ एक्चुली इस theory का मतलब करता है logic bomb software के अंदर एक ऐसा छुपा हुआ code होता है जो एक निर्दारित समय आने पर activate हो जाता है example के माद्याम से समझें तो आसान होका कई software हमको internet पर free में मिल जाते है free software हाला कि कोई हमारे लिए क्यों free में software बनाने लग गया उसका क्या फाइदा है हमारे लिए free software बनाने के लिए आज की समाने में कौन किस के लिए इतना सुचता है लेकिन मैं हमको internet पर free software मिल जाते हैं और हम उनको download करते हैं download करने के बाद हम उन्हें install करते हैं तो हमारे वो system में ARM software की तरह install हो जाता है और हमारा काम करता है लेकिन चलते चलते वो बीच में आपसे बोलता है कि आप pro version पे चले जाए प्रो वर्जन मतलब इसके बहतर वर्जन पे जाए उंदा वर्जन पे जाए वो free नहीं होगा आपको कुछ payment करना होगा और payment बहुत ही कम है बहुत कम हम इसकी आधीन हो जाते हैं और फिर pro version के लिए हम payment करने के चले जाते हैं लेकिन जब हम payment करने के लिए जाते हैं payment हो भी जाती है हमने payment भी करते हैं लेकिन वहां बुकतान करने के लिए हमने फिर से अपनी net banking या payment का जरीया बता दिया किस माध्यम से आप payment कर रहे हैं वो जानकारी उनके साथ share करती है तो यह जब तक आप pro version पे नहीं जा रहे हैं यह logic bomb चुप बिठेगा बिलकुल काम नहीं करेगा लेकिन जैसे ही आप pro version की गतिविधी शुरू करेंगे यह activate हो जाएगा और हमारा नुकसान हो सकते हैं तो यह software में डाल कर आपको हमारे system तक पहुँचाया जाता है और अंत में जब कभी हम इस पे claim करते हैं कि इस software को डालने के बाद हमारा कोई इस तरह का नुकसान हुआ है हमारे साथ अपराद घटा है तो वहाँ clearance आता है कि आपने स्वच्छा से इसको download करा था यह खुद से समय हमें उसके लिए उसको पढ़ पाना लगभग असंभवी होता है तो जाने अंजाने में हम उस अपराद के शिकार हो जाते है अब इसके बाद बात करते हैं hacking के बारे बहुत आसान सी चीज़ है जब कोई व्यक्ति किसी उद्देश के लिए आपके system function यानी computer network, server आदी में कमजोरी को ढूंडे और फिर system को अपने अनुसार modify करके data को चुरा लेता है या नश्ट कर देता है या फिर उसे बदल देता है तो इस प्रक्रिया को hacking का रहेता है कुछ कमजोर काड़ी को ढूंडना और उसके माध्यम से system में प्रवेश कर जाना और हमारे लिए एक नुकसान या कटनाई बैदा कर देना hacking के लाता इसमें किसी की व्यक्तिकर जानकारी जैसे की bank account आधार कार्ड नंबर या credit card नंबर आधार कार्ड नंबर भी बताना अब रिस्की है क्योंकि सारी चीज़ें हमारे आधार कार्ड के नंबर से link हो चुकी है अधिकांश रूप से उसके जरीए वित्यलाब उठाने या अफराद की कोशिश की जाती है उसको identity theft कहा जाती है आखरी है इसके बाद spoofing spoofing में कोई cyber criminal किसी website या email id या caller id को track करके आप से कुछ action perform करने के लिए कहेगा जैसे किसी file को download करना या link पे click करना ये बताने की कोशिश करते हैं जो वह नहीं होती है spoof का basically हिंदी में मतलब होता है दोखा दड़ी spoof website email id या link origin में इतने जाधा मिलते जुलते हैं कि आपको लगता है कि ये सही है एक सा करना चाहिए इसमें कोई नुकसान नहीं है या आपको विश्वास जताते हैं जैसे कि एक hacker official email address की जैसी मिलती जुलती email id बना कर आपको mail करता है और उस mail में एक link पर click करने के लिए अग्रे किया जाता है जब आपको लगता है कि ये mail सही है क्योंकि वो official जैसा दिखता है तो आप उस link पर click कर देते हैं और एक बार link पर click करने के बाद virus हों या malware हों आपके computer में download हो जाते हैं और वो आपके computer से information capture करके hacker को भैज सकते हैं अब एक छोटा सा सवाल इन चीजों से समझ में तो आ गया कि अपराद किस किस तरह से गटे जा सकते हैं लेकिन इन से बचने का क्या तरीका है जिन से इन चीजों से बचा जा सके साइबर क्राइम से बचा जा सके तो सबसे पहला अपने computer PC में आप एक अच्छा licensed antivirus डाल के रखें licensed antivirus ना कि कोई free download कर लिया free वाले यही सिंड में से कोई एक होगा कोई किसी के लिए free में कोई काम नहीं करता तो एक जैन्वन antivirus डाले दूसरा windows का firewall activate करके रखें firewall को disable ना करें कोई parroted operating system का इस्तिमाल ना करें कोई भी parroted system software का इस्तिमाल ना करें parroted मतलब crack कर रहा हुआ आप officially उनको purchase करें license software का ही इस्तिमाल करें किसी भी link पर click करने के लिए अग्रे करने के लिए अगर आपके पास mail आता है तो आप उसे ignore करें free download software के बैकावे में ना आए किसी के साथ अपनी निजी जानकारी शेर ना करें भले वो bank की ही website से mail क्यों ना आया हो इतना समझ लें bank के पास आपकी सभी जानकारी मौझूद है वो आपसे कभी कोई जानकारी phone के थूँ या mail के थूँ प्राप्त नहीं करेगा अगर कुछ bank को चाहिए भी होगा तो वो by post आपको एक letter drop करेगा कि आप bank में visit करें खुद जिसका account वहाँ आपसे बात की जाएगी बजाए आपको link बेजे जाएंगे फिर आप इस पर click करें तो OTPs आपको उसमें डालना पड़ेगा इस तरह की bank के तरफ से कोई भी गतिविदिया नहीं होती है तो ये थे cybercrime से बचने के कुछ तरीके आज की सेशन में हमने बात की cybercrime के बारे में और attacks के प्रकार के बारे में